Welcome to Tez Education. इस वीडियो में आज हम मध्य प्रदेश पुलिस परीक्षा के लिए टॉप MPGK के अंतर्गत खेल टॉपिक के प्रश्न देखने वाले हैं। ऐसे प्रश्न हैं जो कि 100% अगर खेल टॉपिक से प्रश्न पूछे जाएंगे तो इन प्रश्नों से बाहर आपके पेपर में नहीं जाएंगे। तो भाई पेपर से पहले पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। आइए शुरू करते हैं और आपका स्कोर क्या रहा, कितने प्रश्न आपके सही निकले, ये भी आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। सबसे पहला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश की राज्य क्रीड़ा भाई निम्नलिखित में से कौन सी है, या राज्य खेल भाई निम्नलिखित में से कौन सा है। आपका कांस्टेबल का ही प्रश्न भी पूछा गया, तो आप हमेशा याद रखें मध्य प्रदेश की जो राज्य क्रीड़ा है ये है मलखंब, ठीक है भाई। लेकिन अब बात आती है भाई मलखंब को कब राज्य क्रीड़ा के तौर पर अपनाया गया था, कब राज्य खेल घोषित किया गया था, तो इसे भाई वर्ष 2013 में घोषित किया गया था। कब? वर्ष 2013 में। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम कहाँ पर स्थित एक क्रिकेट ग्राउंड है। बड़ा आसान है ये प्रश्न तो, तो हमेशा याद रखें कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम आपका मौजूद है ग्वालियर में। कहाँ पर है भाई? ग्वालियर में यह मौजूद है। नेक्स्ट प्रश्न है कि शिवेंद्र सिंह कौन से खेल से संबंधित हैं। ये भी भाई आपके व्यापम ने पूछा गया है प्रश्न एमपीएसआई में। तो शिवेंद्र सिंह का संबंध है आपका हॉकी से। किससे संबंध है? हॉकी से संबंधित है भाई शिवेंद्र सिंह। फिर भाई कैप्टन रूप सिंह किससे संबंधित है? मेजर ध्यानचंद, जी हाँ मेजर ध्यानचंद किससे संबंधित। आप दोनों आंसर मुझे कमेंट करके बताओगे भाई। चलिए प्रश्न है निम्नलिखित में से किस खेल से वर्षा बर्मन जुड़ी हुई है, बताइएगा। वर्षा बर्मन किस खेल से जुड़ी हुई है। बड़ा शानदार प्यारा सा प्रश्न है, तो हमेशा याद रखिएगा कि वर्षा बर्मन जुड़ी हुई हैं निशानेबाजी से। किससे भाई? निशानेबाजी से। साथ ही साथ आप, आप ये भी मुझे कमेंट करके ही बताओगे कि भाई संध्या अग्रवाल किस खेल से जुड़ी हुई है, कौन? संध्या अग्रवाल, ठीक है भाई, कमेंट करके जरूर बताना है। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश राज्य घुड़सवारी अकादमी की जो स्थापना है भाई ये कब हुई थी। बड़ा आसान सा शानदार प्यारा सा प्रश्न है भाई, जल्दी से आप आंसर कमेंट करके बताइएगा। तो बहुत बढ़िया, तो हमेशा याद रखें मध्य प्रदेश राज्य घुड़सवारी <clears throat> अकादमी की जो स्थापना है यह वर्ष 2007 में की गई। नेक्स्ट प्रश्न है कि इनमें से कौन मध्य प्रदेश का हॉकी खिलाड़ी रहा। तो आप याद रखिएगा दिए गए विकल्पों में हॉकी खिलाड़ी रहा था आपके समीर दाद। कौन भाई? समीर दाद हॉकी खिलाड़ी हैं। इसके अलावा भाई कीर्ति पटेल हों या फिर अमित बनर्जी हों, ये भाई क्रिकेट के खिलाड़ी हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि पारसी क्लब की स्थापना से किस खेल की परंपरा प्रारंभ हुई थी। तो आप याद रखिएगा पारसी क्रिकेट क्लब की स्थापना से जो परंपरा शुरू हुई भाई ये क्रिकेट की परंपरा जो है शुरू हुई थी, ठीक है भाई। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश क्रिकेट संघ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, बताइएगा। तो आप याद रखें कि मध्य प्रदेश क्रिकेट संघ का जो मुख्यालय है वह ये हमारा मौजूद है इंदौर में। कहाँ पर है? इंदौर में मध्य प्रदेश क्रिकेट संघ का मुख्यालय मौजूद है। अभी कुछ देर पहले मैंने आपसे यही प्रश्न किया था कि संध्या अग्रवाल का संबंध भाई किस खेल से, आपको कमेंट करके बताना था। काफ़ी लोगों ने बताया, कुछ लोगों ने नहीं भी बताया। तो इसका सही जवाब है कि संध्या अग्रवाल का संबंध है क्रिकेट से। ठीक है भाई, किससे? क्रिकेट से। ये भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान रह चुकी हैं भाई संध्या अग्रवाल। प्रश्न बनता है कि राष्ट्रीय खेल दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? तो भाई राष्ट्रीय खेल दिवस जो है यह उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। कब भाई? उनतीस अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि भाई एस वाघ स्टेडियम जो है कौन से शहर में स्थित है? बड़ा शानदार प्यारा सा प्रश्न है, तो आप हमेशा याद रखिएगा कि जो एस वाघ स्टेडियम है भाई, एस वाघ स्टेडियम ये हमारी राजधानी भोपाल में ही स्थित है। कहाँ पर भाई? भोपाल में एस वाघ स्टेडियम स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा इंडोर स्टेडियम निम्नलिखित में से कहाँ पर मौजूद है? तो भाई सबसे बड़ा इंडोर स्टेडियम की बात हो रही है मध्य प्रदेश में, तो ये मौजूद है हमारा इंदौर में ही। कहाँ पर है भाई? इंदौर में ही ये मौजूद है। प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के कौन से खिलाड़ी की मृत्यु भाई पुलिस मुठभेड़ में हुई थी? देखिए जेल प्रहरी का प्रश्न है, तो भाई ऐसे खिलाड़ी जिनकी मृत्यु पुलिस मुठभेड़ में हुई थी, इनका नाम है पान सिंह तोमर। कौन है भाई? पान सिंह तोमर इनका नाम है। नेक्स्ट प्रश्न है, मध्य प्रदेश की पहली क्रिकेट प्रतियोगिता कब खेली गई थी? पहली क्रिकेट प्रतियोगिता भाई मध्य प्रदेश की कब खेली गई थी? तो आप हमेशा याद रखें कि मध्य प्रदेश की जो पहली क्रिकेट प्रतियोगिता है यह वर्ष 1913 में खेली गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है कि Lakshmibai national university of physical education Madhya Pradesh में कहाँ पर स्थित है? इसका सही जवाब है कि यह जो national university of physical education है यह भाई ग्वालियर में स्थित है। कहाँ पर है? ग्वालियर में ये स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है, मध्य प्रदेश में खेलकूद नीति किस वर्ष अनुमोदित हुई थी? बताइएगा किस वर्ष जो है खेलकूद नीति अनुमोदित हुई थी? तो इसका सही जवाब है कि खेलकूद नीति अनुमोदित हुई थी भाई वर्ष 2005 में। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश की पहली खेल नीति कब अपनाई गई थी, कब बनाई गई थी भाई? अभी क्या देखा था हमने, हमने अभी देखा कि खेलकूद नीति किस वर्ष अनुमोदित हुई थी, तो वर्ष 2005 में। ठीक है भाई। अब है सबसे पहली खेल नीति कब बनाई गई थी? तो सबसे पहली खेल नीति भाई वर्ष उन्नीस सौ नवासी में बनाई गई थी। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है, उषा राजे स्टेडियम भाई मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? बड़ा प्यारा सा प्रश्न, तो आप हमेशा याद रखें कि जो उषा राजे स्टेडियम है भाई, यह भी दूधिया रोशनी से युक्त है, दूधिया रोशनी से युक्त, यह हमारा इंदौर में है भाई उषा राजे स्टेडियम, इतना आप याद रखिएगा। इसका नाम चेंज करते हुए होलकर क्रिकेट स्टेडियम जो है कर दिया गया है। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर क्या है कि कौन से नगर में भाई अभय खेल प्रसाल अवस्थित है? बताइए। बड़ा प्यारा सा शानदार सा प्रश्न, तो आप हमेशा याद रखें कि जो अभय खेल प्रसाल है भाई ये कहाँ पर है? ये हमारा इंदौर में है अभय खेल प्रसाल, और इंदौर को भाई खेल राजधानी भी कहा जाता है। प्रश्न बनता है ईश्वर पांडे का संबंध भाई किस खेल से है? किनका? ईश्वर पांडे का। तो आप याद रखें ईश्वर पांडे का संबंध है भाई क्रिकेट से। किससे है? क्रिकेट से ईश्वर पांडे का संबंध है। नेक्स्ट प्रश्न है अहमद शेर खान किस खेल के साथ जुड़े हुए हैं? तो आप हमेशा याद रखिएगा कि अहमद शेर खान जुड़े हुए हैं हॉकी से। किससे जुड़े हैं भाई? हॉकी से जुड़े हुए हैं अहमद शेर खान। प्रश्न बनता है कि ठाकुर रणमत सिंह स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? तो आप याद रखें ठाकुर रणमत सिंह स्टेडियम में हमारा कहाँ पर भाई? रीवा में है। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि मध्य प्रदेश का एकमात्र आदिवासी खेल स्कूल कहाँ स्थित है? तो आप याद रखें मध्य प्रदेश का एकमात्र आदिवासी खेल स्कूल जो है ये स्थित है भैया आपका कहाँ पर? अलीराजपुर में। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि मध्य प्रदेश में तात्या टोपे स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? तो आप हमेशा याद रखें तात्या टोपे स्टेडियम जो है भाई ये कहाँ पर है? ये हमारा भोपाल में है भाई तात्या टोपे स्टेडियम। नेक्स्ट प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के किस जिले में भाई खेल गांव का निर्माण किया जा रहा है? बताइएगा किस जिले में खेल गांव का निर्माण किया जा रहा है? तो आप हमेशा याद रखिएगा कि खेल गांव का निर्माण किया जा रहा है भाई कहाँ पर? भोपाल में खेल गांव का निर्माण किया जा रहा है। भोपाल में भी कहाँ पर भाई? सतगढ़ी में। ठीक है, सतगढ़ी में जो है खेल गांव का निर्माण किया जा रहा है। नेक्स्ट प्रश्न है मध्य प्रदेश राज्य क्रीड़ा परिषद का गठन कब किया गया? बड़ा शानदार प्यारा सा कठिन प्रश्न है भाई, इसे मैं कठिन प्रश्नों की श्रेणी में रखूंगा, आप इसे गलत करोगे बार बार भूलोगे। तो भाई मध्य प्रदेश राज्य क्रीड़ा परिषद का जो गठन है यह 1960 में किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है होलकर क्रिकेट एसोसिएशन की स्थापना कब की गई थी? इसे भी मैं कठिन प्रश्नों की श्रेणी में रखूंगा भाई। ठीक है, इसे भी आप भूलोगे बार बार, तो अच्छे से आप मार्क कर लो, अच्छे से भाई पढ़ो इसे। होलकर क्रिकेट स्टेडियम की जो स्थापना है यह वर्ष 1941 में जो है की गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, चलेगा पूरे प्रश्न आपके इस खेल टॉपिक के हमारी ओर से कम, कंप्लीट होते हैं और टॉप प्रश्न ही केवल मैंने ले रखे थे इस वीडियो में। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में और प्लेलिस्ट में जाकर आप पूरा एमपीजी की इसी तरह से टॉपिक वाइज देख सकते हैं। बस केवल और केवल टॉप एमपीजी के हम ला रहे हैं इस सीरीज़ के तहत।